नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी पे प्रोग्राम Shakhsiyat में, जिसमें हर बार हम आपको एक नई Shakhsiyat से रूबरू कराते हैं। ऐसे ही आज एक Shakhsiyat हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, वो है DGC Criminal Manoj Tripathi जी, जिनसे आज उनकी जर्नी पर बात करेंगे कि किस तरीके से उनका आज तक का सफर रहा है। तो आइए सीधे बात करते हैं Manoj Tripathi जी से। सर, आपका हमारे प्राइम टीवी के शो Shakhsiyat में बहुत बहुत स्वागत है। सर, हम लोग हर बार मतलब अपने इस प्रोग्राम में पर्सन की जर्नी पर बात करते हैं कि उनका आज तक का सफ़र कैसा रहा, किस तरीके से उन्होंने यहाँ तक अपना सफ़र तय किया है। तो हम सबसे पहले जानना चाहेंगे आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में कि क्योंकि परिवार एक एक नींव होती है पर्सन की, तो उस नींव में कैसा आपका माहौल था, किस तरीके की आपकी परवरिश हुई, तो वो जानना चाहेंगे हम आपसे पहले।
देखिए, मेरे पिताजी एक सामान्य परिवार से थे और वो 1970 में सरकारी नौकरी छोड़ के वकालत जैसे पेशे में आए और अंत तक वो वकालत पेशे में ही रहे और उन्होंने एक लंबी लड़ाई जो सब वकील लड़ते हैं उसको लड़ते हुए उन्होंने और बार एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रहे। उनका नाम था श्री मणिलाल त्रिपाठी जी। और बहुत से सामाजिक संगठनों के भी वो संस्थाओं में रहे विभिन्न पदों पर और उनकी दिली इच्छा थी कि मैं एडवोकेट बनूं और वही मुझे इस पेशे में लाए।
जी। अच्छा डॉक्टर, आपने जिस तरीके से अभी आपने अपने पिताजी का बताया कि वो एडवोकेट थे, तो वो चाहते थे कि आप एडवोकेट लाइन में आए, लेकिन अब ये है कि हम थोड़ा सा आपका वो कॉलेज दौर और वो स्कूलिंग दौर भी हम जानना चाहेंगे कि किस तरीके से आपका वो दौर था, क्या मतलब कुछ खास अलग था उस टाइम में हमारे या आज के दौर से।
देखिए, मेरी स्कूलिंग 1970 में भारतीय शिशु मंदिर स्कूल से शुरू हुई और कक्षा पाँच के बाद जो है हम योगेश्वर ऋषिकुल इंटर कॉलेज एक था जहाँ पर ऋषिकुल परंपराओं के तहत पढ़ाई होती थी, वहाँ से मैंने हाई स्कूल किया और गोपीनाथ लक्ष्मण दास रस्तोगी इंटर कॉलेज है वहाँ से इंटर किया और फिर के के वी जो कि यहीं लखनऊ में है वहाँ से डिग्री और के के सी से लॉ की डिग्री प्राप्त की 89 में।
अच्छा डॉक्टर, अच्छा सर ये बताइए कि जैसे हम लोग पढ़ाई के बारे में एक बात करते हैं तो जो पढ़ाई का सेशन है आज के दौर में कहा जाता है कि आज जो आज जो टाइम है वो ज़्यादा टफ हो गया है पहले के मुताबिक, कि पहले इतना कठिन नहीं हुआ करता था जिस अब अब कंपटीशन ज़्यादा बढ़ता गया है। तो क्या आपको भी ऐसा लगता है कि पहले के दौर में कंपटीशन कम था और आज के दौर में कंपटीशन ज़्यादा है?
हाँ, ये है, एक तो पॉपुलेशन बढ़ी है, जिसकी वजह से भी कंपटीशन बढ़ा है। पहले बच्चों पे इतना भार नहीं था, अब बच्चों पे माँ बाप की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा बढ़ गई हैं, तो इसलिए वो थोड़ा सा तो पढ़ाई टफ हुई है, इसमें तो कोई दो राय नहीं।
जी, बाकी सर ये है कि हर इंसान की लाइफ में कुछ ना कुछ चैलेंजेस रहते हैं और कई चैलेंजेस किसी ने फेस ना किया ऐसा हो ही नहीं सकता। आपने भी कई सारे चैलेंजेस आपके सामने आए होंगे, आपने किस तरीके से उनको फेस किया, किस तरीके से उनको सुलझाया था?
देखिए, मैं आपको बता दूं, मैं पहली बात तो मैं डॉक्टर बनना चाहता था, लेकिन मेरे पिताजी जो है वो ज़बरदस्ती मुझको बोले कि नहीं एडवोकेट बनना है, क्योंकि वो एडवोकेट थे। और नई नई वकालत में जो चैलेंजेस हम समझते हैं सारे एडवोकेट्स को फेस करने पड़ते हैं, चाहे एडवोकेट का लड़का हो और या वो जज का लड़का हो, तो सारे एडवो वो आपको मेरिट सोशल समाज के सामने आपको प्रस्तुत करनी ही पड़ेगी। अगर आप मेरिट नहीं प्रस्तुत करेंगे तो फिर आपके पास कोई अपना केस लेकर नहीं आएगा। तो जैसे सबने फेस किए वैसे हम लोगों ने भी फेस किए। और मैं बार एसोसिएशन में 1995 में सबसे कम उम्र पे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के पद पे मैं जीता भी, और मैं मेरिट की वकालत को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ और मैं आज भी मेरिट की ही वकालत पे बेस हूँ।
अच्छा, आपने जब आपका जो कॉलेज लाइफ ओवर हुआ उसके बाद आपने डायरेक्टली वकालत स्टार्ट किया, राइट सर? उसके बाद ये है कि आपका पहला केस कौन सा रहा था जो आपने सॉर्ट आउट किया हो और आपको बहुत अच्छा लगा हो कि मेरा पहला केस और मैंने सॉर्ट किया हो?
देखिए, हमारे पिताजी बेसिकली तो रेवेन्यू से जुड़े हुए थे, तो रेवेन्यू के ही केसेस शुरू शुरू में हम लोग कर रहे थे। फिर सिविल में आए, फिर बैंकिंग में आए। बैंकिंग में मैंने बहुत से केसेस किए और बैंकिंग और सिविल ये करते करते एक समय ऐसा भी आया जब अभी भारतीय जनता पार्टी 2017 में आई तो मैं पार्टी से भी जुड़ा हुआ था, तो मेरे ऊपर पार्टी की तरफ से जो है ये जिला शासकीय अधिवक्ता फौजदारी के पद पे मुझे दायित्व तो दिया गया और जिसका निर्वहन मैं बखूबी मैं समझता हूँ मैं कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा।
जी, बाकी आपका मतलब लाइफ का एक ऐसा कौन सा केस रहा जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड था, जिसे सॉर्ट आउट करने में आपको बहुत प्रॉब्लम हुई और उसके लिए आपको बड़ी सलाह मशवरा अपने पिताजी से भी लेनी पड़ी और मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कतें आपको उसको सॉर्ट करने में हुई?
देखिए, कॉम्प्लिकेटेड अगर आपको केस अच्छे मिलते हैं तो आपको आगे बढ़ने का अवसर मिलता है। और 2007 में जब डॉक्टर दिनेश शर्मा जी मेयर बने, जो कि आज हमारे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री हैं, तो इनका इलेक्शन पिटीशन हमारे पास आई और उस इलेक्शन पिटीशन को मैंने बहुत ही माइन्यूटली मैंने अध्ययन करके, और एक सीनियर थे उमेश चंद्रा जी, उनके साथ में मैंने बहुत लगन से काम किया और उस लगन का नतीजा है कि मैं पार्टी की भी नज़रों में आया और जनता की भी नज़रों में आया और मैं धीरे धीरे मेरी प्रोग्रेस हुई और उससे मुझे काफ़ी उपलब्धियां भी मिली और उन उपलब्धियों की देन है कि जो मैं आगे बढ़ा।
बाकी अब आप आज DGC Criminal हैं और DGC Criminal के पद पे आप कब कब आए आप?
देखिए, मैं फरवरी 2018 में DGC Criminal के पद पे पोस्ट किया गया। DGC Criminal जो है प्रोसिक्यूशन का हेड होता है और जो भी शहर में अपराध घटित होता है उसका हमारे द्वारा अध्ययन किया जाता है और हम जो है सरकार का, प्रशासन का, शासन का सहयोग करते हैं अपने अनुभवों के द्वारा। और मेरे समय में सबसे ज़्यादा जो है बच्चों के ऊपर और महिलाओं के ऊपर जो अपराधियों द्वारा अपराध कारित किए गए थे उनमें सबसे ज़्यादा सजाएं कराई गई और इवन दो बार फांसी की भी सज़ा कराई मैंने। और आगे भी मैं ज़्यादा प्रयास कर रहा हूँ। कोरोना की वजह से कुछ गति रुकी हुई है न्यायालय कार्यों में, और भी अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, आपको पढ़ने को भी मिलता होगा।
अच्छा अ, सर ये बताइए, जैसे आपका पूरा अगर हम लोग डिस्क्राइब करें डीजीसी यानी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट काउंसिल क्रिमिनल, तो काउंसिल में क्या ऐसा भी कोई सिस्टम होता है कि जो अपराधी होते हैं या कोई भी पर्सन, मतलब काउंसिल करना भी होता है उसमें, ऐसा भी कोई?
नहीं नहीं नहीं, काउंसिल नहीं करना होता है। हम लोग अधिवक्ता हैं, हम लोग सरकार का पक्ष रखते हैं। जब आप, जब कोई पीड़ित पक्षकार अपना मुकदमा लिखा देता है तो उसकी तरफ से सरकार जो है एडवोकेट मुहैया कराती है, तो जो वो एडवोकेट होता है उसे डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट काउंसिल कहते हैं। यहाँ काउंसिल का मतलब अधिवक्ता से है, ना कि काउंसलिंग से है।
जो सरकार द्वारा प्रोवाइड कराया।
हाँ, ये सीआरपीसी की धारा 24 के तहत इनकी नियुक्ति होती है और जिले का जो है प्रमुख पोस्ट होती है ये।
नहीं, क्योंकि सर ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि डायरेक्ट जैसे बोला जाता है डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट एंड काउंसिल, तो उसमें पर्सन को समझ में नहीं आता। अगर आप डिस्क्राइब किया तो लोगों को भी ये जानकारी भी मिलेगी कि डीजीसी बेसिकली होता क्या है, तो उससे काफ़ी लोगों को हेल्प मिलेगी।
जब कोई पीड़ित पक्षकार पुलिस में जाके अपनी एफआईआर दर्ज करा देता है, तब उस मुकदमे में जो पुलिस जांच करती है, जांच करने के बाद जब मुकदमे की शुरुआत होती है तो मुकदमे की शुरुआत में एक बचाव पक्ष का अधिवक्ता होता है, एक सरकार के पक्ष का अधिवक्ता होता है। तो सरकार के पक्ष का जो अधिवक्ता होता है वो एपीओ भी होते हैं, सरकारी वकील होते हैं वो, जो एसएससी से आते हैं, और कुछ एडवोकेट्स द्वारा नामित किए जाते हैं, वो डीजीसी और एडीजीसी कहलाते हैं। DG district government counsel, additional district government counsel, इस तरीके से।
बाकी सर आपने जैसे क्रिमिनल की बात हो रही, तो क्रिमिनल में बेसिकली महिलाओं के ऊपर हो रहे अत्याचार या कुछ और, उसमें क्रिमिनल केस में कौन-कौन से केसेस मुख्यतः तौर पर आते हैं?
जो महिलाओं पे अत्याचार होते हैं परिवार में, या बहुत सी घटनाएं रेप की आती हैं, बहुत सी घटनाएं छेड़छाड़ की आती हैं, बच्चों पे आती हैं, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है जो आपने छेड़ा है। और इस पे अभी मौजूदा सरकार ने भी बहुत काम किया है। माननीय योगी जी का तो मिशन शक्ति एक प्रोग्राम ही चल रहा था और उस पर हम लोगों ने बहुत काम किया। और सबसे ज़्यादा सजाएं और कराई गई वो मिशन शक्ति के तहत हम लोगों ने करवाई, जिसमें जो है mission Shakti one, mission Shakti phase two, mission Shakti phase three, फिर इलेक्शन आ गया, अभी इलेक्शन चल रहा है।
जी नहीं, क्योंकि क्राइम में बहुत सारे जैसे चोरी डकैती वगैरह भी चीज़ें आती हैं कि ऐसे चोरी हो रही है, कहीं लूटपाट हो रही है या कुछ और चीज़ें भी होती है, तो क्या वो भी आपके उसमें आते हैं?
देखिए, हमारा काम है अभियुक्तों को ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दिलवाना और उसमें हम लोग प्रयासरत रहते हैं। जो जांच पुलिस करके लाती है उसी के आधार पे हम लोग काम करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम कोशिश करते हैं कि सज़ा मिले।
अच्छा, इस दौरान सर जैसे बहुत सारे क्रिटिकल केस होते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होता है, तो उस दौरान कभी आपके पास ऐसा होता है ना कि जो ये केस लड़ रहे हैं, जैसे मूवीज़ में दिखाते हैं कि केस लड़ रहे हैं तो इनके ऊपर अटैक होते हैं या ऐसी कोई धमकी भरे खत मिलते हैं या धमकी भरा कॉल आता है, इस तरीके के उससे भी आप कभी गुजरे हैं, ऐसी कोई चीज़ आपको सामने फेस करनी पड़ी है?
वो सब आते रहते हैं, लेकिन वो सब कैमरे के सामने क्या बताना, उसके लिए पुलिस प्रोटेक्शन रहता है हमारे पास।
बाकी सर आपके कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स भी होंगे, कई सारे आपके केसेस भी ऐसे होंगे जिसके लिए आपको सम्मानित भी किया गया होगा, आपको कई बार सम्मानित किया गया होगा, तो वो कौन-कौन से अवार्ड्स आपके रहे हैं जो आपको मिले हैं?
मुझे लगातार तीन बार डीजी प्रोसिक्यूशन द्वारा जो है सबसे ज़्यादा जमानत अपोज विरोध करने का जो मुझे अवार्ड मिला है, वो मेरा प्रदेश में पहला स्थान है। और मुझे अभी 26 जनवरी को डीजी प्रोसिक्यूशन श्री आशुतोष पांडे द्वारा सम्मानित किया गया था। और चूँकि कोरोना काल चल रहा है, इस समय ट्रायल रुका हुआ है, अब एक मार्च के बाद से, मतलब कल से जो है मुकदमों की शुरुआत फिर हो रही है और फिर अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे।
सर हम लोग बार-बार कोरोना की एक बात कर रहे हैं, तो कोरोना के टाइम पे भी, क्योंकि देखिए क्राइम जो है वो किसी भी टाइम पे रुका नहीं है, तो उस टाइम पे भी कई क्राइम हुए होंगे, तो उस टाइम पे कैसे चीज़ें मैनेज की जाती होंगी, किस तरीके से वर्किंग किया गया इन मुद्दों पर?
देखिए, कोरोना काल में हमने रेगुलर वकालत की और मैं डेली कचहरी आया और मैंने जो है अपना पक्ष अदालत के सामने रखा। एक भी दिन बिना नागा किए हुए हम लगातार जो है वो कोरोना काल में न्यायालय में आए और हमने अपना काम किया और जो प्रकाशन थे उनको हम लेते रहे। और देखिए, अपराध है, जहाँ तक समाज है वहाँ अपराध चलते रहेंगे और अगर लॉ एंड आर्डर ठीक रखना है तो न्यायालयी कार्यों को गति प्रदान करना होगा, तभी अपराधों पे गति गति पर नियंत्रण हो पाएगा।
सर आ, सर एक चीज़ ये भी हुआ था, जिस टाइम कोविड टाइम चल रहा था उस टाइम पे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू पे आ, सारी वकालत हो रही थी और जो भी पक्ष विपक्ष जो भी थे तो वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू उसमें, तो वो कितना फ्रूटफुल रहा, कितना आ, सही रहा कि उस तरीके से आ, एक आ, केस को सॉर्ट आउट करना।
नहीं नहीं, फ्रूटफुल था और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हम लोग भी कर रहे थे काम, और लेकिन पुलिस फोर्स को लगातार हमारे पास आना पड़ रहा था। और कोरोना में चूँकि आपको मालूम है कि छुआछूत की बीमारी थी, थोड़ा सा दूरी मेंटेन रखना था, सोशल डिस्टेंसिंग बार बार बोला जा रहा था, तो हमारे पुलिस के जो जवान थे वो भी अपना बढ़िया वो काम कर रहे थे और हम लोग वर्चुअल ही कर रहे थे काम, लेकिन पुलिस से मिलना तो पड़ता ही था, हमारे चैम्बर तक तो आना ही था, न्यायालय हमें अपने चैम्बर तक तो जाना ही पड़ेगा, तभी काम हो पाएगा। इसलिए हाँ, एडवोकेट्स को जो है थोड़ा आराम थी कि वो अपने घर से काम कर सकते थे और हम समझते हैं अच्छा काम किया गया और एक अच्छी पहल भी हुई।
बाकी सर अगर हम आपसे अगर कहें कंपेयर करने के लिए, जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू भी केस जो हैं वो सॉर्ट आउट हो रहे थे और विजुअल अब ये लाइव, तो आप उसमें किसको बेहतर मानेंगे कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ज़्यादा बेस्ट था या लाइव जो आ, केस होते हैं और अदालत लगती है वहाँ पे सब लोग बैठते हैं, तो वो कौन सा बेहतर आपको लगता है कि क्या चीज़ बेहतर है?
देखिए, टेक्निकली अभी हम उतना ज़्यादा साउंड नहीं है और फिजिकली जो है अदालत का कार्य ज़्यादा अच्छी तरीके से होता है और कुछ धाराएँ ऐसी हैं जो हम आपको बताने में बहुत समय लग जाएगा, जिसमें फिजिकली ही वो काम हो सकते हैं, संभव है, और बिना उसके फिजिकली के काम नहीं हो सकते हैं। लेकिन जमानत जैसे जो विषय हैं इनको वर्चुअली निपटाया जा सकता है और इन, इन पे कार्य किया जा सकता है।
फिर भी सर हम जानना चाहेंगे कुछ एक उदाहरण आप दीजिए कि किसमें लाइव ज़्यादा बेहतर है। और
देखिए, जैसे एक चार्ज बनता है, जब कोई एडवोकेट ट्रायल शुरू होता है तो पहले उसका चार्ज बनता है, तो चार्ज बनने के लिए उसको फिजिकली ही आना पड़ेगा। दूसरे, जब वो बयान बहस अपना करता है, अपनी सफाई साक्ष्य देता है या गवाही होती है, तो जब गवाही के समय जब पीड़ित है, पक्षकार वो सामने खड़ा होता है और अभियुक्त सामने खड़ा होता है, तब वो पहचानता है कि हाँ यही व्यक्ति था। तो ये कुछ ऐसे मूलभूत कारण है जिनके कारण जो है वर्चुअल हंड्रेड परसेंट हो पाना अभी आसान नहीं है। हाँ, अपीलेट कोर्ट जो है वो अगर चाहें तो वर्चुअल कार्य आगे बढ़ा सकती हैं अपने कार्यों को, लेकिन अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में अभी हमारा इंटरनेट सिस्टम काफ़ी वीक है, जिसकी वजह से वहाँ पर बैठा हुआ एडवोकेट भी अपनी बात आसानी से नहीं रख सकता है। इसलिए जो है अभी फिजिकल कोर्ट चलना हमारी ज़रूरत भी है और मजबूरी भी है।
बाकी सर, आप जिस तरीके से अभी आपको लगातार क्राइम और क्रिमिनल्स पे काम करते आ रहे हैं और उन्हीं से रिलेटेड अधिकतर केस आपने देखे हैं, अब ये है कि अब आगे जैसे आप बढ़ रहे हैं तो आप और कौन सा केस हैंडल करना चाहेंगे, किस तरीके की केसेस चाहेंगे कि मैं वो भी करूं?
देखिए, केसेस तो नए नए आते रहते हैं और हम लोग करते रहते हैं। ये फिक्स नहीं है कि ये केस हम करेंगे या कोई दूसरा करेगा, लेकिन जो भी चुनौती होती है हमारे सामने हम उसको दृढ़तापूर्वक फेस करते हैं। और हमारा एक सिद्धांत है कि साहस, निष्ठा, निष्काम सेवा, इन्हें मिलाकर चल, मंजिल तेरे पग चूमेगी आज नहीं तो कल।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात बोली है सर। बाकी आ, सर ये है कि आप अभी कुछ टाइम आपका अभी काफ़ी समय बचा होगा अभी रिटायरमेंट में, आफ्टर रिटायरमेंट भी कुछ प्लानिंग्स रहती हैं कि हम उसके बाद ये करेंगे, तो आपकी क्या प्लानिंग होने वाली है?
देखिए, अभी तीन साल बाकी है हमारे रिटायरमेंट में। हमारे यहाँ अभी रिटायरमेंट होता है, अभी उसमें तीन साल बाकी है और तीन साल बाद की परिस्थितियाँ तय करेंगी कि हमारा भविष्य कैसा होगा। मेरे घर में सारे लोग एडवोकेट हैं। मेरी बेटी भी एडवोकेट थी, अभी जज हो गई बिहार में। मेरा बेटा भी एडवोकेट है और मेरी छोटी बेटी भी लॉ कर रही है। तो पूरे हमारे यहाँ की पृष्ठभूमि एडवोकेट से जुड़ी हुई है और आगे भी जो बेस्ट एफर्ट्स होंगे इस प्रोफेशन को बढ़ाने के लिए वो किए जाएंगे।
बाकी सर, आप अपने प्रोफेशन और पर्सनल लाइफ में किस तरीके से सामंजस्य बिठाते हैं, किस तरीके से मैनेज करते हैं? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कुछ केसेस ऐसे होते हैं बहुत क्रिटिकल होते हैं जिसकी वजह से घर पे ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो कैसे मैनेज कर पाते हैं उसको?
देखिए, लगातार जब आप काम करते रहते हैं तो फिर लगातार जब आप काम करते रहते हैं तो फिर जो है ये कहना कि घर और परिवार को अलग किया जाए, वो घर और कार्य क्षेत्र को अलग किया जाए, ऐसा संभव नहीं है। सब लोग मिल के, और जहाँ मैंने बताया कि मेरा तो पूरा घर ही वकालत से जुड़ा हुआ है सिवाय मेरी पत्नी को छोड़ के, तो हम सब लोग जो है किसी भी केस को एक अच्छे तरीके से निपटाने के प्रयास करते हैं और कोई टेंशन नहीं रहती है। और हम समझते हैं कि वकालत का कार्य बहुत पुनीत कार्य है, इसको तनावपूर्वक करना भी नहीं चाहिए।
बाकी सर ये है कि अगर आप अपने केस को हैंडल करने के लिए किन बेसिकली जब भी आपके पास कोई केस आता है तो उसको हैंडल करने के लिए सबसे पहले आप क्या चीज़ ध्यान में देते हैं कि क्या सबसे पहला आपका मोटिव रहता है कि हमें सबसे पहले इस डायरेक्शन में जाना चाहिए, कौन सा डायरेक्शन, मतलब कैसे आप चूज़ करते हैं कि क्या चीज़ पहले देखी जाए?
सबसे प्रथम तो पक्षकार की जगह आपको अपने को रखना पड़ेगा। अगर पीड़ित की जगह आप अपने को नहीं रखेंगे तो आप जो है उसके दर्द को समझ नहीं पाएंगे। अगर आपको उसके दर्द को समझना है तो आपको उसके स्थान पे अपने को स्थापित करना पड़ेगा। उसके बाद ही आप केस पे जो है संपूर्ण ध्यान दे पाएंगे और फिर संपूर्ण तथ्यों पर आप और एक्ट को और और जो बहुत सी चीज़ें हैं उनको, इंग्रेडिएंट्स को आप देखेंगे, उसके बाद ही आप अपना निर्णय ले पाएंगे।
जी, तो उसके लिए आप उस जगह पे विज़िट भी करते होंगे कि जहाँ का केस है या जो पर्सन है उसके घर पे विज़िट भी किया जाता होगा और उसको करीबी से देखने के लिए उसको कई बार ऐसा।
हाँ, उससे मिलना भी पड़ता है और उससे बात भी करनी पड़ती है, समझना भी पड़ता है और घटना स्थल भी देखनी पड़ती है, विवेचक से मिलना पड़ता है, जो आईओ इन्वेस्टिगेशन अफसर जो पुलिस अधिकारी होता है वो जो कर रहा है उससे भी बात करनी पड़ती है और पूरी तैयारी के साथ एक परीक्षण जो ट्रायल ट्रायल बोलते हैं जिससे उसको फेस करना पड़ता है और हम समझते हैं उसको हम लोग फेस करते हैं और अच्छी तरीके से उसको जो है निर्णय की ओर ले जाते हैं, जिससे अदालत को भी सहूलियत रहे निर्णय लेने में।
जी। बाकी सर जैसे अभी हम लोग बात कर रहे थे कि कई बार केस ऐसे आते हैं जिसकी वजह से जो कॉल्स आती हैं, थ्रेटनिंग कॉल आते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स होती हैं, मतलब कई बार ऐसा होता है। तो कभी आपकी फैमिली ने नहीं कहा या आपकी वाइफ ने या बच्चों ने नहीं कहा कि नहीं आप ये छोड़ दीजिए और आप ये मत करिए और आप दूसरा काम कोई करिए?
नहीं नहीं, अधिवक्ता अगर थ्रेटनिंग भरे काल से डर जाएगा तो फिर वकालत नहीं कर सकता, ये तो संभव ही नहीं है। और हम लोग तो चैलेंज के लिए मतलब अपने को समर्पित करते हैं समाज को, और किसी भी प्रकार का चैलेंज उसको तो हम लोग फेस करते ही हैं, उसके लिए उसमें कोई।
तो आपके परिवार से फुल सपोर्ट आपके यहाँ से किसका रहा जिसने आपको लगातार इंस्पायर किया? जैसे वैसे तो आपने बताया कि आपके पेरेंट्स चाहते थे कि आप वकालत करें, लेकिन फिर भी क्योंकि आपका मन नहीं था उसके बाद भी किसने इंस्पायर किया आपको?
देखिए, इंस्पायर तो मैंने बताया आपको पहले ही, मेरे पिताजी ने किया। और फिर अगर वकालत अच्छी चलानी है और वह अच्छे अच्छा वकील बनना है तो आपको मालूम है कि हर अच्छे व्यक्ति के पीछे उसकी पत्नी का हाथ होता है, और ये श्रेय भी पत्नी को ही जाएगा कि एक जब अधिवक्ता जब शुरुआती दौर में वकालत शुरू करता है तो उसमें स्टेबिलिटी नहीं रहती, और अगर स्टेबिलिटी को प्राप्त करना है आपको तो लगातार अनवरत आपको वकालत करनी पड़ेगी, और उसमें आपको मालूम है कि कभी-कभी आर्थिक कठिनाइयों से भी गुजरना पड़ सकता है, कभी-कभी आप अप्स एंड डाउन्स लगे रहते हैं, और ऐसे समय में अगर आपको घर से सहयोग मिल रहा है तो हम समझते हैं कि इसका श्रेय प्रत्येक अधिवक्ता की पत्नी को जाना चाहिए।
तो मतलब फैमिली सपोर्ट तो हर चीज़ में फैमिली सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिना फैमिली सपोर्ट के कोई भी कहीं पे भी आगे बढ़ना बहुत मुश्किल रहता है। सर, आखिर में हम चाहेंगे आप हमारे प्राइम टीवी के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
सबसे पहले तो मैं प्राइम टीवी को इस बात के लिए धन्यवाद ज्ञापित करूंगा कि उसने जो है अधिवक्ताओं के बीच से हमको चुना, और अधिवक्ताओं के लिए कोई भी ऐसा जो है मंच नहीं है जो वहाँ पर जाकर अपनी बात रख सकें और अपने दुख दर्द को साझा कर सकें। इसके लिए मैं प्राइम टीवी को बार-बार धन्यवाद देता हूँ कि जिन्होंने हमको बुलाया और हमारी बातों को अच्छे तरीके से रखा।
प्राइम टीवी के इस खास प्रोग्राम Shakhsiyat में आज हमने बात की DGC Criminal Manoj Tripathi जी से, जिन्होंने अपनी जर्नी के बारे में बात बताया और उन्होंने बताया कि किस तरीके से वो बखूबी आज तक अपने केस हैंडल करते आए हैं और किस तरीके से उन्होंने सभी केस को सुलझाया है। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई Shakhsiyat के साथ में। तब तक आप देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।